पिछले काफी दिनों से भारतीय बाजार के मुताबिक गेहूं की कीमतों में काफी बढ़ोतरी हुई है, जिसके चलते बाजार में पिछले दो महीनों के मुताबिक करीब सात सौ रुपये प्रति क्विंटल का उछाल गेहूं की फसल में देखा गया है। गेहूं की मांग में तेजी आने की वजह से गेहूं का भाव भी लगातार बढ़ा है। गेहूं की बढ़ती कीमतों को देखते हुए सरकार ने कई कदम उठाए हैं। गेहूं की कीमतों में लगातार आ रहे उछाल के पीछे व्यापारियों का कहना है कि मंडियों में गेहूं की आवक कम होने के कारण गेहूं के भाव में निरंतर तेजी आ रही है। हालांकि अच्छे भाव मिलने की वजह से लगातार गेहूं की आवक में भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। थोक बाजारों में आटा की कीमतें पहले दो हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल थीं, लेकिन अब यह बढ़कर दो हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गई है। त्योहारों का मौसम जैसे दशहरा और दीपावली आने वाला है और इन दिनों में खाद्य पदार्थों की कीमतें और भी बढ़ने की संभावना है। Bureau report, market times TV.